भाई कंबल को हम साफ़ करेंगे बिल्कुल क्लीन, क्योंकि सर्दियाँ बहुत ज़्यादा है तो बच्चे भी भाई पूरा दिन कंबल बेड पर रहे है तो बच्चे गंदा कर देवे हैं और वैसे भी डस्ट आ जावे है कंबल पे, क्योंकि अब तो सर्दियाँ इतनी हो रखी हैं कि पूरा पूरा दिन कंबल हम जिनकी बेड पे ऐसे ही पड़ा रहा है और डेरा हुए हैं तो इसलिए हम कंबल को बिना पानी के यानी कि कैसे साफ़ करेंगे, कैसे क्लीन करेंगे, जिसमें ना पानी का यूज़ है ना किसी और चीज़ का यूज़ है। बिल्कुल आप लोगों को दिखाती हूँ क्या क्या चीज़ चाहिएगा। एक तो हमें कुकर का ढक्कन यानी कि कुकर की मदद से, और छलनी, और ये सॉक्स है, एक हैंकी है, और पॉन्ड्स पाउडर और बेकिंग सोडा, इन चीज़ों का इस्तेमाल करके हम कंबल को बिल्कुल क्लीन करके दिखाऊँगी मैं आप लोगों को। पूरा डस्ट निकाल के दिखाऊँगी कैसे निकालते हैं डस्ट बिना पानी के, बिना सर्फ के, कैसे हम कंबल को आज साफ़ करते हैं। तो वीडियो में पूरा बने रहना और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को। चलो करके दिखाती हूँ। ये छलनी में ले लिया हमने बेकिंग सोडा और पॉन्ड्स पाउडर। अब इसको हम हाथ की मदद से नहीं, छलनी की मदद से पूरे कंबल पे ऐसे कर देंगे, ऐसे ऐसे पूरा कंबल पे। ये भाई हाथ में सॉक्स डाल लेनी है एक, और ये देखो आप लोगों को दिख रहा होगा पूरा पाउडर मैंने पूरा कंबल पे फैला दिया है, पाउडर और बेकिंग सोडा था वो। अब इसको हम ऐसे सॉक्स की सहायता से इकट्ठा कर लेंगे पूरे इसको एक जगह है इधर बीच में। बेकिंग सोडा और जो पाउडर हमने छिड़का है पूरा कंबल पे, इसको इससे हाथ से सॉक्स की मदद से ऐसे बीच में इकट्ठा कर लेंगे इसको ऐसे। ये हमने पूरा इधर बीच में इकट्ठा कर दिया सॉक्स की मदद से। सॉक्स भी देखो गंदी होगी, पूरा इकट्ठा कर लिया। अब हमें क्या करना है वो दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। इस सॉक्स को निकाल देती हूँ। मैंने ये हैंकी ले लिया है, कुकर का ढक्कन, इसको हम ऐसे पूरा बांध लेंगे इसको ऐसे। इसको ऐसे पूरा हैंकी से कुकर के ढक्कन को ऐसे बांध लेना है। हो गया, ये देखो। और अब इसको हमें ऐसे करना है, ऐसे पूरे कंबल पे।
ये देखो, दिख भी रहा होगा, देखो पूरा गंद डस्ट जो भी है पूरा आ गया इसके। अब क्या करना है, इस हैंकी को हमने शैम्पू के पानी में इसको वॉश कर लेना है और फिर दोबारा ऐसे ही इसको फिर से क्लीन करना है ऐसे ही। तो हमने एक डल्लू में पानी ले लेना है इतना सा, और इसमें थोड़ा सा हमने शैम्पू डालना है पानी में, और शैम्पू डाल के इस हैंकी को डिप कर करके इसमें इसी पानी में डिप करना है बिल्कुल धो के, और फिर दोबारा ऐसे ही बंद करके इसको ढक्कन पे हैंकी को, और फिर हमें ऐसे ही साफ करना है। तो हम देखेंगे कुछ ही देर में चार पांच बार हैंकी को हमने साफ करना है और ऐसे ही इसको रब कर करके ऐसे कर करके पूरी डस्ट और गंदगी जो भी हमारे कंबल की है वो निकल जाएगी। तो आप लोग ट्राई कर सकते हो भाई अपने अपने घर में। इसमें ना कोई पानी का यूज है, ना कोई सर्फ का यूज है, ना कोई किसी भी चीज़ का कोई भी यूज नहीं है। सिंपल तरीके से आप ऐसे अपने कंबल की पूरी डस्टिंग निकाल सकते हो अपने अपने घर में। ट्राई करना, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। Thank you, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।